Hello friends, welcome to my UPG education channel. So friends, इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं फंडामेंटल ऑफ agronomy के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। साथियों, आपको पता है कि आपकी परीक्षाएं कल से स्टार्ट हैं, इसलिए आप इन प्रश्नों को अच्छे से याद जरूर कर लीजिएगा। साथियों पार्ट 1 मैंने बना दिया था, पार्ट 2 ये है, पार्ट 2 देख लीजिएगा साथियों। पार्ट 3 आपको सुबह 4 बजे मिल जाएगा साथियों, वो भी आप देख लीजिएगा परीक्षा से पहले। साथियों, अगर इसका पीडीएफ चाहिए तो मैं डिस्क्रिप्शन में अपना नंबर दे दूंगा, वहां से आप हमें व्हाट्सअप करके इसका पीडीएफ ले सकते हैं। साथ ही अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिएगा जो भी एग्रीकल्चर भी किसी भी सेमेस्टर में हैं, उन्हें भी पता चल सके कि हमारे चैनल पर ऑब्जेक्टिव टाइप के प्रश्न करवाए जा रहे हैं साथियों सभी सेमेस्टर के, इसलिए आप हमारे चैनल से जुड़ जरूर जाइएगा साथियों। चलिए शुरू करते हैं आज का पहला प्रश्न। खेत में पहली फसल के बीजों से उगने वाली पौधे कहलाते हैं, क्या कहलाते हैं साथियों? स्वयंसेवक पौधे कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं साथियों? स्वयं सेवक पौधे। नेक्स्ट, रबी ऋतु के खरपतवार हैं, कौन कौन से हैं साथियों? बट्टा, बथुआ, जंगली रजई, ऑल ऑफ these, उपरोक्त सभी हो जाएगा साथियों। Option number D is the right answer. Next, खरपतवारों का विवरण होता है किससे होता है साथियों? वितरण होता है वायु द्वारा होता है, जल द्वारा होता है, मनुष्यों और पशुओं द्वारा। साथियों इन सभी से होता है। क्या होता है साथियों? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका right answer, all of these, उपरोक्त सभी हो जाएगा साथियों। क्या हो जाएगा? उपरोक्त सभी। नेक्स्ट, कुओं और तालाबों की सिंचाई को जाना जाता है, क्या कहते हैं साथियों? माइनर सिंचाई बोलते हैं। राइट आंसर हो जाएगा साथियों माइनर सिंचाई। नेक्स्ट, आलू की फसल के लिए सिंचाई की सर्वोत्तम विधि है, क्या है साथियों? कूण सिंचाई विधि। क्या हो जाएगी साथियों? कूण सिंचाई विधि, राइट आंसर। नेक्स्ट, सिंचाई की स्प्रिंकल विधि का प्रयोग किया जाता है, किसके लिए किया जाता है साथियों? जिससे कि जल सीमित हो। क्या हो जाएगा साथियों राइट आंसर? जल सीमित हो। नेक्स्ट, टेंसियोमीटर का प्रयोग सर्वप्रथम सिंचाई के लिए निर्धारण के लिए किसके द्वारा किया गया था साथियों? किसको द्वारा किया गया था साथियों? टेलर के द्वारा। साथियों ये मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, आप इन प्रश्नों को याद कर लेंगे, इन्हीं में से 4 से 5 प्रश्न मिल जाएंगे, क्योंकि आपको मैं दिखाऊंगा, आपके पेपर जब सोल्व कराऊंगा दिखाऊंगा कि आपके कितने प्रश्न सही निकले हैं। साथ ही हमारी प्लेलिस्ट भी चेक कर लीजिएगा, वहाँ भी मैंने जो वीडियो agronomy या और भी सब्जेक्ट के बनाए हैं वहाँ भी देख लीजिएगा साथियों।
शेड्यूलिंग सिंचाई तकनीकी के लिए के रूप में IWCPE अनुपात किसके द्वारा सुझाया गया था? किसके द्वारा सुझाया गया था साथियों? रिचार्ड्स द्वारा सुझाया गया था साथियों। फसल जल उपयोग क्षमता बराबर होती है, क्या होती है साथियों? Y बटे ET। Next, गेहूं में सिंचाई की मुख्य कृत्रिम अवस्था है, क्या है साथियों? शिखर जड़ निकलते समय। नेक्स्ट, गेहूं का वनस्पतिक नाम है, क्या है साथियों? ट्रिटिकम आस्टिवम। साथियों ये किस कुल का है साथियों? ग्रेमिनी कुल का है साथियों। अगर इसकी क्रोमोसोम संख्या पूछे तो साथियों 2n21 हो जाएगा साथियों। क्या हो जाएगा साथियों? 2n21। Next, भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान स्थित है, कहाँ स्थित है साथियों? IARI Indian agriculture research institute कहाँ स्थित है साथियों? न्यू दिल्ली में। साथियों 1905 में इसकी स्थापना हुई थी न्यू दिल्ली में। पहले इसका जो हेडक्वार्टर था 1945 में पूसा बिहार में था। कहाँ था साथियों? पूसा बिहार में। नेक्स्ट, ज्वार का वनस्पतिक नाम है, क्या है साथियों? सरगम बाइकोलर। क्या हो जाएगा साथियों? सरगम बाइकोलर। साथियों ये किस कुल का है? ग्रेमिनी कुल का है। 2n20 chromosome संख्याएं हैं। नेक्स्ट, धान प्रधान प्रदेश के अंतर्गत कितने संयोजन प्रदेश सम्मिलित हैं? कितने हैं साथियों? 12 प्रदेश। नेक्स्ट, मरुस्थलीय पौधा हैं, कैसे हैं साथियों? काबिलिया, केक्टई, अगेव, उपरोक्त सभी। क्या हो जाएगा साथियों इसका right answer? Option number D is the right answer. Next, पानी में तैरने वाला पौधा है, कौन कौन से हैं साथियों? ऑप्शन नंबर ए में दे रखा है एजोला, बी में दे रखा है पिस्टिया, सी में दे रखा है लेमना, डी में दिया हुआ उपरोक्त सभी। क्या हो जाएगा साथियों? उपरोक्त सभी। Option number D is the right answer. Next, धान में जिंक की कमी से होता है साथियों, कौन सा रोग होता है साथियों? खैरा रोग होता है जिंक की कमी से। नेक्स्ट, उर्वरक उपयोग क्षमता का सूत्र है, क्या हो जाएगा साथियों? उपज किलोग्राम में बटे डाले गए उर्वरक की मात्रा इंटू 100। साथियों ये सूत्र जरूर याद कर लीजिएगा क्योंकि आपकी परीक्षा में सूत्र 100% पूछे जाएंगे। नेक्स्ट, खाद की मात्रा ज्ञात करने का सूत्र है, क्या है साथियों? 100 बटे उर्वरक में पोषक तत्वों का प्रतिशत इंटू उर्वरक की अनुशंसित खुराक।
नेक्स्ट, नाइट्रोजन की कमी लक्षण दिखाई देते हैं, किस पे दिखाई देते हैं साथियों? पुरानी पत्तियों पर दिखाई देते हैं। नेक्स्ट, द्वितीय पोषक तत्व हैं, कौन से हैं साथियों? गंधक। साथियों हमारे चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथियों वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में सुबह 4 बजे agronomy के पार्ट 3 में। साथियों हमारी प्लेलिस्ट ज़रूर चेक कर लीजिएगा, वहाँ जो मैंने agronomy के क्वेश्चन कराए हैं या और भी क्वेश्चन कराए हैं उन्हें देख लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए।